हेलो दोस्तों, Anshuman Joshi this side and today in this video I am going to teach you 25 March 2022 current affairs. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको 25 मार्च 2022 के Current Affairs बताने वाला हूं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कुछ क्वेश्चन बताऊंगा, फिर उनके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। तो दोस्तों पूरी चीज़ को डिटेल में समझने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको हमारे Telegram Channel का लिंक दे दी है, जिसको ज्वाइन करके आप इस वीडियो की pdf को पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, recently India and which country have jointly organise joint military exercise Lamitiye 2022। यानी दोस्तों हाल ही में भारत और किस देश ने मिलकर संयुक्त सैन्य अभ्यास लैमिटाइल 2022 का आयोजन किया है। हमारे ऑप्शंस है A France, B Seychelles, C Armenia और डी यूके। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है बी सेशेल्स। दोस्तों इसके बारे में थोड़ी और डिस्क्रिप्शन जानते हैं। दोस्तों भारतीय सेना और सेशेल्स रक्षा बलों एसडीएफ के बीच नौवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लामितिये 2022 सेशेल्स रक्षा अकादमी एसडीए सेशेल्स में 22 मार्च से 31 मार्च 2022 तक आयोजित किया जा रहा है। भारतीय सेना और सेशेल्स रक्षा बल दोनों की एक एक इन्फेंट्री प्लाटून कंपनी मुख्यालय के साथ इस अभ्यास में भाग लेगी। इस अभ्यास का उद्देश्य है अर्ध शहरी वातावरण में शत्रु बलों के खिलाफ विभिन्न अभियान के दौरान प्राप्त किए गए अनुभवों को साझा करने और संयुक्त अभियान शुरू करने के लिए क्षमता में वृद्धि करना है। भारतीय सैन्य दल में दो तिहाई गोरखा राइफल समूह पीरकंठी बटालियन के सैनिक शामिल है। यह दल 21 मार्च 2022 को सेशेल्स पहुंच गया था। दोस्तों हमारा सेकंड क्वेश्चन है, who has recently become the first African to win the Pritzker Prize 2022। यानी हाल ही में प्रित्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बने हैं। तो दोस्तों हमारे ऑप्शंस है A Ketanji Brown Jackson, B Maya Angelou, C Francis Kere और डी नागोजी ओकांजा इवेला। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है सी फ्रांसीसी केरे। दोस्तों इसके बारे में थोड़ी और डिटेल डिस्क्रिप्शन जानते हैं। दोस्तों प्रित्जकर पुरस्कार 2022 फ्रांसीसी कैरे को मिला है, जो एक आर्किटेक्ट है, शिक्षक और सामाजिक कार्यकर्ता है। दोस्तों इस पुरस्कार को अक्सर वास्तुकला में सर्वोच्च सम्मान के रूप में जाना जाता है। दोस्तों फ्रांसीसी कैरे का जन्म बुर्किना फासो के एक छोटे से गांव गांडो में हुआ था। केरे प्रतिष्ठित पुरस्कार जीतने वाले पहले अश्वेत वास्तुकार है। 1979 में हयात फाउंडेशन द्वारा स्थापित प्रित्जकर वास्तुकला पुरस्कार उन वास्तुकारों को दिया जाता है जिनका निर्मित कार्य प्रतिभा, दृष्टि और प्रतिबद्धता के संयोजन को प्रदर्शित करता है। 2021 में यह पुरस्कार फ्रांसीसी आर्किटेक्ट एनी लैकाटन और जीन फिलिप वासल के पास गया था, जबकि 2020 में ग्राफ्टन आर्किटेक्ट्स के शैली मैकनमारा और यवोन फेरेल को सम्मानित किया गया था। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has recently won the title of Indian Super League 2021-22, यानी हाल ही में इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता है? हमारे ऑप्शंस है A Kerala Blasters, B Hyderabad football club, C Mumbai City और डी बेंगलुरु। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है इस वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट छोड़ दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब इसके आंसर देखते हैं। दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है हैदराबाद फुटबॉल क्लब। दोस्तों इसके बारे में आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बताऊंगा। इस क्वेश्चन में दोस्तों मैं आपको बहुत सारे फैक्ट्स बताऊंगा, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। दोस्तों इंडियन सुपर लीग 2021-22 खिताब विजेता है हैदराबाद एफसी। दोस्तों किसको हराया इसने? केरला ब्लास्टर्स को। दोस्तों हैदराबाद एफसी का यह पहला इंडियन सुपर लीग खिताब है। दोस्तों हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनते हुए चलिएगा। दोस्तों फीफा का जो मुख्यालय है वो ज्यूरिख में है, अध्यक्ष इसके जियानी इन्फेंटिनो। दोस्तों 2021 के फीफा वर्ल्ड कप चैंपियनशिप का विजेता रहा चेल्सी एफसी, यूएई में यह आयोजित हुआ था। दोस्तों अब इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स जानते हैं। दोस्तों एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 जो है वो भारत ने जीता है। बेस्ट फीफा मेंस प्लेयर 2021 रहे हैं Robert Lewandowski. Best FIFA women's player 2021 रहे हैं अलेक्सिया पुटेलस। दोस्तों ओडिशा में हुए एफआईएच हॉकी पुरुष जूनियर वर्ल्ड कप 2021 में अर्जेंटीना ने जर्मनी को हराया है। Senior women national football championship Kerala में जो हुआ था उसका विजेता मणिपुर है। मणिपुर 21वीं बार इसका चैंपियन बना है। दोस्तों FIFA under 17 women's world cup 2022 में दोस्तों ये भारत में हुआ था। दोस्तों कोपा अमेरिका 2021 अर्जेंटीना ने जीता है। यूरो कप 2021 इटली ने जीता है। 2022 में दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप है वो कतर दोहा में होंगे। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the recent world air quality report the world's most populated country in 2021 is. दोस्तों इसका मतलब क्या है? हाल ही में विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2021 में दुनिया का सबसे प्रदूषित देश कौन सा रहा है? हमारे ऑप्शंस है A Pakistan, B Iraq, C Bangladesh और डी भारत। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है सी बांग्लादेश। तो दोस्तों इसके बारे में थोड़ा और जानते हैं। दोस्तों एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर बांग्लादेश है। इसकी पीएम है शेख हसीना। दोस्तों सेकंड पर आया चाड कंट्री, थर्ड पे पाकिस्तान। दोस्तों भारत का जो स्थान है वो फिफ्थ है। दोस्तों दिल्ली जो है वो सबसे प्रदूषित राजधानी है पूरे वर्ल्ड में। तो दोस्तों हमको पॉल्यूशन को जो है बहुत कम करना चाहिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Fitch ratings recently how much is India's GDP growth rate accepted from the next financial year. यानी हाल ही में फिच रेटिंग्स के अनुसार अगले वित्त वर्ष के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने रहने का अनुमान है? हमारे ऑप्शंस है ए नौ परसेंट, बी आठ पॉइंट चार परसेंट, सी आठ पॉइंट पाँच परसेंट और डी सेवन पॉइंट नाइन परसेंट। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है एट पॉइंट फाइव परसेंट। दोस्तों फिच रेटिंग इंक एक अमेरिकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है और बिग थ्री क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों में से एक है। दोस्तों हमने बताया बिग थ्री एजेंसी, उनमें से एक का तो हमने नाम बता दिया फिच रेटिंग इंक, और बाकी दो कौन सी है? वह है दोस्तों मूडीज और स्टैंडर्ड एंड पुअर्स। यह दोस्तों उन्नीस सौ पचहत्तर में अमेरिकी प्रतिभूति और विनिमय आयोग द्वारा नामित तीन राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त सांख्यिकी रेटिंग संगठनों में से एक है। इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों न्यूयॉर्क में, इसके अध्यक्ष है पॉल टेलर। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who recently become the president of Turkmenistan, यानी हाल ही में तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति कौन बने हैं? दोस्तों हमारा फर्स्ट ऑप्शन है सरदार बेर्डी मुखामेदोव, गुरबांगुली बेर्डी मुखामेदोव, गैब्रियल बोरिक और डी है यू सुक येओल। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है तुर्कमेनिस्तान के जो नए राष्ट्रपति बने हैं वो है सरदार बेर्डी मुखामेदोव। दोस्तों सरदार बेर्डी मुखामेदोव ने अपने पिता गुरबांगुली बेर्डी मुखामेदोव की जगह ली है। दोस्तों तुर्कमेनिस्तान में राष्ट्रपति के लिए चुनाव सात साल में होते हैं। दोस्तों गैब्रियल बोरिक जो चिली के सबसे युवा प्रेसिडेंट बने हैं। हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हर एक पॉइंट के पीछे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, उसको अच्छे से पढ़ते हुए चलिएगा। कैटलिन नोवाक जो है दोस्तों वह हंगरी की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी थी। युंग सुक येओल जो है साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट बने हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है who has recently won the women's singles title in the BNP Paribas Open Tournament 2022, यानी हाल ही में बीएनपी परिबास ओपन टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? हमारे ऑप्शंस है A Ashleigh Barty, B Naomi Osaka, C Barbora Krejcikova और डी है ईगा स्वीटेक। तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है ईगा स्वीटेक। दोस्तों बीएनपी परिबास ओपन टूर्नामेंट 2022 जो वो ईगा स्वीटेक ने जीता है, ये पोलैंड की रहने वाली है। दोस्तों इसे 2022 इंडियन वेल्स मास्टर्स के रूप में भी जाना जाता है। आयोजन दोस्तों इसका मार्च 2022 में हुआ था कैलिफोर्निया यूएस में। दोस्तों मेन टाइटल के जो विजेता है वो है टेलर फ्रिट्स, ये भी दोस्तों यूएस के रहने वाले हैं। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे मैं आपके लिए ऐसा हेल्पफुल कंटेंट लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time break your limits.